स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे क्रॉस ओवर एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन की। ये एक ऐसा एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन है जिसमें हम जो अपना ग्रुप ट्रीटमेंट ग्रुप होता है वो हमारे पास दो होते हैं, और हम अगर इसको देखें तो इसमें हम जो है ट्रीटमेंट ग्रुप्स को रैंडमली असाइन करते हैं सब्जेक्ट्स, और फिर उनकी हम कंडक्ट करते हैं प्री टेस्ट असेसमेंट। और क्योंकि इसमें हमारे पास दो ट्रीटमेंट ग्रुप्स हैं और हमारे पास दो जो है ट्रीटमेंट्स हैं, तो पहले हम जो है एक एक ट्रीटमेंट दोनों ग्रुप्स को देते हैं, उसके बाद फिर हम पोस्ट टेस्ट असेसमेंट करते हैं इनकी, और फिर उसके बाद जो है हम इनका ट्रीटमेंट जो है चेंज कर देते हैं। फॉर इंस्टेंस, अगर ग्रुप वन को ट्रीटमेंट ए मिला है तो अब हम ग्रुप टू को ट्रीटमेंट ए देंगे और ग्रुप वन को ट्रीटमेंट बी देंगे। इसके बाद हम फिर उनकी एक पोस्ट टेस्ट असेसमेंट करेंगे। तो इससे जो है हमें पता चलता है कि हमने जो क्रॉस ओवर किया ट्रीटमेंट्स का, सब्जेक्ट्स हमारे वही रहे, तो इससे हमें पता चलता है कि कौन सा ट्रीटमेंट इफ़ेक्टिव रहा ग्रुप ए और फॉर ग्रुप बी, और क्या इन इनके इंटरेक्शन से कोई चेंज ऑब्जर्व हुआ इन बोथ ग्रुप्स और नॉट। तो ये जो ट्रीटमेंट डिज़ाइन है, ये जो रिसर्च एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन है, ये ज़्यादातर मेडिकल साइंस में यूज़ होता है, मेडिकल रिसर्च में यूज़ होता है, जिसमें आपने कुछ ड्रग्स को एडमिनिस्टर करना होता है over the period of the time. आप ड्रग वन देते हैं, फिर उसी ग्रुप को ड्रग टू देते हैं, तो दूसरे ग्रुप को आपने जो ड्रग टू है वो पहले देते हैं और ड्रग वन बाद में देखते हैं, और फिर देखते हैं कि कौन सा पैटर्न सही रहा, ड्रग वन देने का पैटर्न सही रहा या ड्रग टू देने का पैटर्न सही रहा। तो इससे आपको पता चल जाता है कि कौन सा पैटर्न बेहतर है। तो ये मेडिकल साइंस में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ है, और ये उस तरह की स्टडीज़ के लिए ज़्यादा प्रैक्टिकल है जहाँ पे आपने शॉर्ट टर्म रिलीफ को चेक करना है। जैसे कि आप ड्रग्स की जो है वो देखना चाह रहे हैं impact on the human body, तो वो इस तरह की स्टडीज़ में ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। मगर इसके लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है कि वो participants are willing and able to continue both the treatments and even in the first treatment if the first treatment fixes the problem. तो उनके लिए ये इसका एक एथिकल चैलेंज भी होता है कि आपने जब सब्जेक्ट्स हायर करने हैं तो उनके साथ ये कमिटमेंट लेनी है, उनको ये बता के कि आपको अगर ट्रीटमेंट वन से अगर आराम भी आ गया तो फिर भी आपने दूसरा ट्रीटमेंट लेना है देखने के लिए कि भी कौन सा आपके लिए सूटेबल है।